हलो चिल्रेन, स्टेंडर फोर, चाप्टर शेक्स, इनकी भी सुनिये इस पार्ट में यही बतलाया गया है कि हमारा पार्यवरेन दिन प्रती दिन अधिक मात्रा में दूसित हो रहा है इस कारण पार्यवरेन भी आपस में अपना दुख प्रेकट करती है तो आईए बच्चो इस पार्ट में हम देखेंगे कि हमारा पार्यवरेन कैसे दूसित हो रहा है और पार्यवरेन को हम दूसित होने से कैसे बचाया जा सकता है छुटियों के दिन थे, शेखर अपने माता पिता के साथ नदी के किनारे पिकनिक मनाने गया था वह गेंद से खेल रहा था, खेलते खेलते उसकी गेंद थोड़ी दूर चली गई जब वह गेंद उठाने गया तो अचानक उसे कुछ आवाजे सुनाई देने लगी उसे लगा जैसे कोई बहुत दुख भरी आवाज में बाती कर रहा हो उसने आवाजों को ध्यान से सुनने का प्रयास किया उसे लगा की आवाजे नदी और व्रिक्च से आ रही हैं नदी और व्रिक्च आपस में कुछ बातचीत कर रहे थे सेखर ध्यान पूर्बक उनकी बाते शुनने लगा तो छुटियों के दिन थे सेखर अपने माता पिता के साथ नदी के किनारे पिक्निक मनाने गया था और खेलते खेलते उसकी गेंद नदी के किनारे चली गई और वह जब गेंद को उठाने गया तो उसे कुछ दुख भरी आवाज सुनाई देने लगी तो सेखर ने उस आवाज को ध्यान पूर्बक सुनने का कोशिस किया अब हम लोग नेक्स्ट पेज देखेंगे व्रिक्च नदी बहन कैसी हो नदी व्रिक्च भाई मैं तो देखो दिन पर दिन छोटी होती जा रही हूँ मेरा जल जो कभी स्वच हुआ करता था कितना गंदा हो गया है मुझे तो अपने अंदर से ही दुरगंद आती है याने बदबु आती है ये मनुश्य कारखानों की याने फैक्टरियों की गंदगी और नालों का गंदा पानी मुझे में ही छोड़ देते हैं लगता है मैं कुछ दीनों में सूख जाऊंगी ब्रिक्च हाँ बहन तुम ठीक कहती हो मुझे ही देखो मेरे परिवार के कुछ ही सदश्य बचे हैं बाकी सबको तो मनुश्य ने अपने उप्योग के लिए काट डाला है मैं तो रात दिन डरता हूँ कि ना जाने कब मैं भी उनका सिकार बन जाऊँ हवा बहन तुम बताओ तुम्हारी क्या दसा है हवा मेरा जो हाल है वह मत ही पूछो मेरा तो दम घुटने लगा है कारखानों से और वाहनों से निकलते धुए ने तो मुझे बिमार कर दिया है व्रिक्ष भाई तुम्हारी संख्या जब अधिक थी तब तुम मुझे साप कर देते थे अब तुम्हारी संख्या कम हो जाने के कारण मेरी बिमारी बढ़ती जा रही है मिटी मेरी दसा भी तुम सबके जैसी है मनुश्य के लिए अन्फल उपजाते उपजाते तो मेरी सक्ती ही समाप्त हो गई है मनुश्य मुझे अधिक अन्फल और सब्जियां चाहता है इसलिए राशाइनिक उर्वरक यानि राशाइनिक खाद डालता है और मुझे रोगी बना देता है यानि बीमार बना देता है मनुश्य अपनी जर्रतों को पूरा करने के लिए हमारा दुर उप्योग यानि गलत उप्योग करते हैं जल, वायू और भूमी को प्रदूशित करते हैं अगर ये ऐसा ही करते रहे तो हम नश्ठ हो जाएंगे और यदि हम ना रहे तो मनुश्य भी नहीं बच पाएगा सेखर आप सब घबराईये मत अब मनुश्य आपके महत्वा को जान रहा है पुस्तके, समचार पत्र, रेडियो, टीवी ऐसे बहुत से साधन है जिनसे मनुश्यों को प्रदूशन ना फैलाने की और व्रेक्ष ना काटने की सिक्षा दी जा रही है व्रेक्ष, नदी, मिट्टी और हवा क्या तुम सच कह रहे हो सेखर एकदम सच चलो अब सब मुस्करा दो शेखर की मम्मी उसे धूर्टी हुई आई और हाथ पकड़ कर ले गई तो इस प्रकार हम इस पार्ट से हमें यही सिक्षा मिलती है कि हमें अपनी पार्य वरन को दूसित होने से बचाना चाहिए बच्चो मैं आसा करती हूँ कि आप इस चाप्टर को अच्छी तरह से समझ गए होंगे अब हम लोग देखेंगे कठीन सब्दों के अर्थ प्रयास कोशिस स्वच साप दूर्गंद बदबू उपजाते उगाना उर्वरक वहरशायनिक खात जो भूमी की उपजाव सकती बढ़ाए रोगी बीमार दुर उपयोग गलत उपयोग प्रयदूशन दूस्चित करना या दोश्युक्त बनाना अब हम लोग अभ्यास की ओर जाएंगे पेज नमबर 40 कोश्चन नमबर 3 एक सब्द में उक्तर बताईए का नमबर शेखर अपने माता पिता के साथ कहां गया आंसर शेखर अपने माता पिता के साथ कहां गया नदी के किनारे का नमबर शेखर को कैसी आवाजे सुनाई देने लगी आंसर दुख भरी गा नमबर नदी का जल कैसा हो गया आंसर गंदा घानमबर ब्रिक्च को किस बात का डर था आंसर काटे जाने का नेक्स्ट कोश्चन एक वाक्या में उत्तर लिखे नदी का जल किस कारण प्रदूशित हुआ आंसर कारखानों की गंदगी और नालों का गंदा पानी मिलने के कारण नदी का जल प्रदूशित हुआ खानमबर मनुश्य के किस ब्योहार के कारण ब्रिक्च दुखी था आंशर मनुश्य अपनी जरुरतों को पूरा करने के लिए ब्रिक्षों को काटते रहते हैं इसलिए ब्रिक्ष दुखी था गानंबर हवा ने अपने बिमारी का क्या कारण बताया आंशर हवा ने कारखानों से निकलने वाले धुए को अपनी बिमारी का कारण बताया गानमबर मनुश्य मिट्टी में राशायनिक उर्वरक क्यों डालता है आंसर मनुश्य अधिक अन्फल फूल की पैदावार के लिए मिट्टी में राशायनिक उर्वरक डालता है अंगानमबर सेखर ने व्रेक्ष नदी हवा और मिट्टी को क्या कहा सेखर ने व्रिक्ष नदी और हवा से कहा कि पुस्तके, समाचारपत्र, रेडियो, टीवी ऐसे बहुत सेसाधन है जो मनुष्य को प्रदूशन ना फैलाने तथा व्रिक्ष ना काटने के लिए जागरूप कर रहे हैं